आज हम जानेंगे गार्लिक वाइन के बारे में, तो आप वीडियो के अंत तक बने रहिए। इस प्लांट को लगाए हुए हमें छः महीने हो गए हैं। इसको हम एक आम के पेड़ पर लगाए हुए हैं और आप देख सकते हैं कि अच्छे से आम के पेड़ पर ये प्लांट चढ़ रहा है और इनमें कलियाँ भी आना शुरू हो गई हैं। छः महीने के बाद इसमें कलियाँ आना शुरू हो गई हैं और बहुत ही अच्छी इसकी ग्रोथ है। आप इनकी वाइन को देख सकते हैं किस तरह से इस प्लांट पर, इस पेड़ पर चढ़ रही हैं और इनकी कलियाँ इस तरह से निकली हुई हैं। ये कलियाँ जब निकलती हैं करीब तीन से चार दिन के बाद कुछ इस तरीके से इसमें फ्लावर खिलता है। इसका फ्लावर करीब पाँच दिन तक रहता है। जैसे जैसे इनकी टाइम बढ़ती है इनके फ्लावर का कलर हल्का होता जाता है। इनकी कलियाँ डार्क पर्पल है और इनका कलर जो है लाइट पिंक से लेकर वाइट कलर बाद में हो जाएगा। अब करीब इस प्लांट को लगाए हुए में डेढ़ साल हो गए हैं। इसकी बहुत ही अच्छी ग्रोथ है। ये पूरा पंद्रह फीट के करीब पहुंच गया है इस आम के पेड़ पर और इसकी बहुत ही अच्छी सी वाइन फैल रही है और ये इनकी खूबसूरत पत्तियां को आप देख सकते हैं कितनी अच्छे से इसकी ग्रोथ हो रही है। इनकी पत्तियों को जब आप तोड़ते हैं, ऐसे मसलते हैं तो इनमें गार्लिक की सुगंध आती है, इसलिए इनको गार्लिक वाइन के नाम से भी जाना जाता है। आप इनके फ्लावर को टच करें, इनके स्टेम या फिर पत्ते को, किसी भी इस प्लांट के भाग को आप टच करेंगे तो आपको गार्लिक से मिलती जुलती सुगंध आती है, इसलिए इसका नाम गार्लिक वाइन पड़ा। इसको कुछ लोग लहसुनिया, लहसुन वेल के नाम से भी जानते हैं। जैसे गार्लिक से मिलती जुलती इनकी स्मेल होती है, उसी तरह इनका कैरेक्टर भी होता है। जैसे गार्लिक से हम पेस्टिसाइड बनाते हैं अपने और प्लांट पर डालने के लिए, उसी तरह इनकी पत्तियों से हम पेस्टिसाइड बना सकते हैं और इस पर किसी तरह के कीड़े भी नहीं लगते हैं और इनके आसपास जो प्लांट लगे हैं उस पर भी नहीं लगते कीड़े। आप इसको पंद्रह से लेकर बीस इंच के पॉट में लगा सकते हैं। अगर आपके पास जगह नहीं है, जगह नहीं है तो आप इसको डायरेक्ट सॉइल में लगाइए तो काफ़ी अच्छा रहेगा। अब जानते हैं इसमें फ्लावर कब आते हैं। मानसून ख़त्म होने के बाद जब सर्दियाँ शुरू होने वाली रहती हैं तो इसमें बहुत अच्छे से फ्लावर आते हैं। इसकी बहुत ही अच्छी ग्रोथ है। आप इसको अपने गार्डन में लगा सकते हैं, आप इसको अपने टेरिस पर चढ़ा सकते हैं, या फिर जहाँ पर भी जगह मिले आपको ऊंचे चढ़ाने के लिए आप चढ़ाइए, क्योंकि वाइन वाले फ्लावर हैं, इनको ज़्यादा जगह फैलने को मिलती है, तब काफ़ी अच्छी इनकी ग्रोथ होती है। अगर आप इसकी कटिंग लगाना चाहते हैं तो आप इनकी बड़े से कटिंग को लीजिए, क्योंकि इनके जो नोट्स होते हैं काफ़ी दूर दूर होते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं करीब पंद्रह सेंटीमीटर के करीब में इनके एक नोट्स हैं, तो आप इनकी कटिंग लगाने जाएं तो करीब एक दो नोट्स होने ही चाहिए। तो आप एक से डेढ़ फीट की कटिंग को लीजिए तभी लगाइए और इस तरह की ब्राउन ब्रांच लीजिए तो काफ़ी अच्छा रहेगा। जल्दी से इस तरह की कटिंग लग जाती है। आप इनकी पत्तियों से पेस्टिसाइड बना सकते हैं अपने और प्लांट पर डालने के लिए। अब जानते हैं किस तरह इसमें पानी डालना है। तो इनमें हल्की नमी बहुत ही पसंद करते हैं प्लांट, जितनी इसमें नमी बनी रहती है तो काफ़ी अच्छी इनकी ग्रोथ होती है। फर्टिलाइज़र इसमें आप तीन महीने में एक बार डाल सकते हैं, काउडंग कंपोस्ट, वर्मी कंपोस्ट, या फिर आप चाहें तो रासायनिक फर्टिलाइज़र भी थोड़ा सा डाल सकते हैं। आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिए, चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कर लीजिए।